नमस्कार ट्रैवलर अवी ब्लॉग में आपका एक बार पुना स्वागत है आज हम कानपूर सागर फोरलेन हाईवे के नए अपडेट से आपको रूबरू करने आये हैं 96 गाओं से गुजरेगा रमईपुरकबरे फोरलेन NHI ने एलाइनमेंट रिपोर्ट मुख्याले भेजी कानपूर से भोपाल जाना होगा असा कानपूर में जाम और हाथसे का बड़ा सबब बन चुके रमईपूर से कबरेन मार्ग को फोरलेन किया जाना प्रस्तावित है प्रस्तावित फोरलेन समानां पर हाइवे कानपूर नगर, फतेहपूर, हमीरपूर वमहुबा के कुल 96 गाओं से होकर बुजरेगा NHI ने हाइवे निर्मान के लिए एलाइनमेंट रिपोर्ट मुख्याले भेज दी है रिपोर्ट पर मुख्याले की मुहर लगते ही गजट जारी किया जाएगा इस रोर में हैवी वाहनों का सबसे ज्यादा लोर है कानपूर सागर हाइवे पर हमीपूर, कबरेई से बड़े पैमाने पर गिट्टी, मौरंग कानपूर, लखनव, सीतापूर, गोंडा, बहरायच, अयोध्या, लखीनपूर आधी जिलों को भीजी जाती है हर दिन हजारों की संख्या में डंफर और ट्रक गिट्टी, मौरंग लेकर जाते हैं हाइवे पर हर दिन दो लाख से अधिक वाहन गुजरते हैं कानपूर सागर हाइवे पू लेन होने के कारण, आए दिन दुर्घटना वजाम की समस्या से लोगों को रुबरू होना पड़ता है मौजूदा हाइवे पर हाथसों की तादाद सबसे ज्यादा है पुलिस के प्रयास भी नाकाफी हो रही है 112 किलोमेटर लंबे रमईपूर से कबरई फोरलेन समानांतर हाइवे बनने के बाद आमजन को जाम वद उर्घटनाओं की समस्याओं से मिलेगी इसके साथ ही कानपूर से धोपाल जाने का रास्ता भी सुगम होगा NHI ने कानपूर नगर, फतेहपूर, हमीरपूर वह महुबा से गुजरने वाले हाइवे के लिए कुल 96 गावो चिनहित कर अलाइनमेंट रिपोर्ट सौंप दी है NHI परियोजना निदेशक अमन रोहिला के मुताबिक परियावरन एनवसी के लिए परियावरन मंत्रालय को भी पत्र भेज दिया गया है यहाँ फोरलेन गुंदेल खंड एकस्प्रेसवे को पार कर कबरे तक बनेगा इसमें कानपूर नगर के 51, फतेहपूर के 4, हमेरपूर के 26 और महुबा के 15 गाव शामिल है इन गावों से होकर गुजरेगा फोरलेन हाइवे कामपूर नगर में शंभूआ, कठेरूआ, काकोरी, चौराई, हड़ा, छोकी, किशुनपूर, मंझावन, खेरसा, कठुई, मगरासा, रमईपूर, बाजपूर, लुधौरी, हाजीपूर, शुंभादो, घाटनपूर, तहसील में बरॉली, रायपूर, पडरी, लालपूर सतरहुली, सराय, सिरोह, भदेवन, छाजा, रामसारी, मिर्जापूर, कुंहेडिया, पोरिया, बमहौरा, इतर्रा, बुच्चुपूर, परास प्रथम खंड, कोरिया, पश्चिमी, कोहरा, सजेती, बमहौरी, चितौली, अनुया, बावन, मदूरी, बरीपाल, असगहा, प परतहपूर, बिंदकी तहसील में, परसेंधा, एतमाली, परसेंधा, मुस्तकिल, गंगुपूर, शामपूर, हमिरपूर में, देवगां, गहतौली, जलाला, पच्खुरा, बुजुर्ग, पेढ़ा, अराजी, मुतनाजा, पंधेरी, पढ़ौली, पारा, पित्रा, चंदन गाउ शामिल है, महोबा में खन्ना, चिचारा, बहीगा, बर्बई, गौहारी, कबरेई, मरहठी, बगवा, कैमाहा, रिवई, सुनेचा, बीला, उत्तर, नहदौरा, माफ, बरमहौली, कहरा, मरहठी गाउं से होकर यह फोरलेन हाइवे निकलेगा, एन एचैयाई जल्द ही इन गाउ के लोगों से संपर्क करके उनके खेतों की कीमत मुवावजा देगा, कानपूर सागर हाईवे के फोरलेन होने से कबरेई, हमीरपूर में लगने वाले जाम से छुटकारा मिल जाएगा, वही जासी खजुराहो फोरलेन तयार होने से भोपाल से लखनव से आवाग में समय की बचत होगी, महोबा जनपद स्टोन क्रशर उद्योग के लिए प्रदेश में प्रथम स्थान रखता रहा है, परन्तु अब तक सागर कानपूर राश्ट्रिय राजमार्ग के महोबा से कानपूर तक मात्रटू लेन होने तथा इस मार्ग पर वाहनों की अधिक्त से महस 120 किलोमेटर की दूरी तय करने में 5-6 घंटे का समय लगता था, वहीं अब 56 किलोमेटर के बाईपास बनने वह कबरेई से रमईपूर तक फोरलेन सडक के निर्मान हो जाने से यह दूरी 2 घंटे में ही तय की जा सकेगी, साथ ही मौधा, भरुआ, हमीरपूर, आने वाले घंटों के जाम से भी निजात मिल सकेगी, समय की बचत होने से महुबा जनपद में गिट्टी लेने आने वाले ट्रकों के फेरों की संख्या बर जाएगी, अन्य गिट्टी मंडियों के ट्रक भी परिवहन सुगम होने से महुबा की और आकर्शित होंगे, जिसस जन्पत के स्तोन क्रशर उब्योग के अच्छे दिन की आशा उब्यमियों में जग गई है